हेलो गाइस तो स्वागत है आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Ankit Singh. और जैसे कि आप सभी को पता है, मेरा भी नाम अंकित है। तो यार, आप सभी अगर इस बार mht CET का 2021 में अगर एग्ज़ाम देने वाले हो और आपको mht CET से बेस्ट इंजीनियरिंग कॉलेज जो कि बीटेक आप करना चाहोगे अपना, अगर Mumbai से करना चाहते हो तो Mumbai से जो बेस्ट, Mumbai के दो बेस्ट कॉलेजेस हैं जो कि आप सभी को पता होगा, और जिसका नाम है फर्स्ट जो कि आता है आईसीटी Mumbai, जिसको हम institute of chemical technology Mumbai कहते हैं, और दूसरी आ जाती है हमारी वीजेटीआई, जिसको हम वीर माता जीजाबाई टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट बोलते हैं। तो मैं उनके कट ऑफ लेके आया हूँ कि अगर आपको समझो केमिकल इंजीनियरिंग करना है, मैकेनिकल करना है, computer C S and C S C करना है, कोई भी इंजीनियरिंग अगर आपको उन कॉलेजेस से करना है तो मैं आप उसके लिए कट ऑफ लेके आ गया हूँ सारे कैटेगरी के लिए, चाहे आप एससी हो, चाहे आप एसटी हो, चाहे आप ओपन हो, चाहे आप ओबीसी हो, जो अगर आप लेडीज़ हो, मतलब अगर लेडीज़ का भी अलग कट ऑफ होता है ओपन के लिए, सबके लिए, तो इन सब के लिए मैं एक कट ऑफ लेके आया हूँ। अगर आप इन सब में से किसी में भी लाए करते हो तो मैं आपके लिए ये एक वीडियो लेके आया हूँ जो कि आप देख सकते हो और आपको इस वीडियो से हेल्प भी मिलेगी। तो सबसे पहले मैं आपको स्टार्ट करता हूँ institute of chemical technology Matunga Mumbai, जो कि आप देख सकते हो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। तो मैं सबसे पहले आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि ये माटुंगा, समझो ये इससे कुछ माटुंगा जो है Mumbai की एक प्लेस है, तो वहाँ पर ये कॉलेज सिचुएटेड है। तो देखिए सबसे पहले आप देख सकते हो केमिकल इंजीनियरिंग स्टेटस क्या है, डीम यूनिवर्सिटी ऑटोनॉमस। तो जैसे कि ये स्टेटस क्या होता है, तो जैसे कि कोई होते हैं गवर्नमेंट ऑटोनॉमस, कोई होते हैं प्राइवेट, तो वैसे ये डीम्ड यूनिवर्सिटी ऑटोनॉमस है। और अगला आता है स्टेज। तो सबसे पहले आप देखो बॉक्सेस में आपको दिखा रहा होगा जी ओपन्स, मतलब यानी कि जनरल कैंडिडेट जो कि ओपन है, जिनकी कैटेगरी ओपन है। फिर अगला आता है जी एस सी एस, तो जो कि आ जाता है गवर्नमेंट, गवर्नमेंट सर्विस सिविल, जो कि मतलब एस सी, फिर आता है एस टी, फिर वी जी एस आता है, फिर G N T one S, T two S, T three S, फिर ओ बी सी का आता है। फिर देखो ये एल मतलब क्या है, एल मतलब लेडीज़, मतलब जो गर्ल्स हैं उनका स्टार्ट होता है, L opens, L S C S, L S T S, L V J B, L, L V J two S. तो इन सब का आप देख सकते हो। यहाँ पर आपको, यहाँ पर पी डब्ल्यू डी ओपन भी दिख रहा होगा, तो आप इन सब में अपना कैटेगरी देख सकते हो। तो मैं आपको कुछ का बताऊंगा, जैसे कि ओपन का बताऊंगा, एस सी का बताऊंगा, एस टी का बताऊंगा, लेडीज़ ओपन का बताऊंगा, ठीक है। और आप खुद तो आप इसमें देख ही सकते हो, तो और पी डब्ल्यू डी का भी बताऊंगा। तो देखो सबसे पहले केमिकल इंजीनियरिंग अगर आपको आईसीटी Mumbai से करना चाहते हो, तो अगर आप ओपन कैटेगरी में हो तो आपको कितना, कितना रैंक और कितना परसेंटाइल mht CET में स्कोर करोगे जो आपको, ये कॉलेज मिलेगा। पर ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये पिछले साल का राउंड वन का कट ऑफ है। हाँ, तो अगर आपको राउंड वन में चाहिए आईसीटी Mumbai, तो आपको इतना मार्क्स लाना होगा। तो देखो मैं भी आपको बताता हूँ। सबसे पहले थोड़ा बिग कर लेते हैं और उसके बाद देखते हैं। फिर आपको अगर जनरल, अगर अगर आप ओपन कैटेगरी से और अगर आपको केमिकल टेक्नोलॉजी मतलब आईसीटी Mumbai से केमिकल, देखो इसका नाम आईसीटी Mumbai केमिकल टेक्नोलॉजी, तो यहाँ पर केमिकल इंजीनियरिंग बहुत अच्छी है। तो यहाँ पर केमिकल इंजीनियरिंग का जो मतलब कट ऑफ है वो बहुत अबव रहता है। तो आप देख ही सकते हो रैंक जो है यहाँ पर 749 है ओपन स्टूडेंट्स के लिए, और परसेंटाइल कितनी हो गई 99.4386, मतलब 99.4386 परसेंटाइल अगर आपको आता है, आपकी रैंक इन द 749 है तो आपको 2021 में एकदम एग्जैक्ट नहीं, अगर आगे पीछे हो गया, अगर पीछे है तो वेल एंड गुड, पर अगर आगे है तो थोड़ा मतलब राउंड टू तक आपको मिल जाएगा अगर इसके थोड़ा सा आगे है तो। पर मतलब आप देख सकते हो कितना ज़्यादा कट ऑफ है, क्योंकि केमिकल टेक्नोलॉजी यहाँ पर केमिकल इंजीनियरिंग बहुत अच्छी है आईसीटी Mumbai में। अगला देखो एससीएस के लिए, एससी वालों के लिए रैंक आपको चाहिए 6336 और आपकी जो परसेंटाइल होनी चाहिए वो होनी चाहिए 95.5328906। तो 95 पॉइंट अगर समथिंग परसेंटाइल अगर आपको आती है, और अगर आप आईसीटी Mumbai में, अगर आप एससी का कैटेगरी से आते हो और अगर आपको आईसीटी Mumbai में केमिकल इंजीनियरिंग करना है तो आप सिक्स नाइन्टी फाइव पॉइंट इतना परसेंटाइल अगर लाओगे और रैंक आपकी in the six thousand to seven thousand के बीच में होगी तो आपको मिल जाएगा। अगला आता है एसटी, तो एसटी वालों के लिए और थोड़ा सा कम हुआ है, बहुत ज़्यादा कम है वेरी, मतलब 26,519 अगर आपकी रैंक होगी, मतलब 26,000 रैंक और 81 परसेंटाइल अगर आपको होता है तो आपको आईसीटी Mumbai में केमिकल इंजीनियरिंग करने का मौका मिल जाएगा, वो भी ईजिली। तो ये जो वीजेएस है ये सब मतलब बहुत सारे कास्ट होते हैं, कुछ अलग स्टेट्स के भी होते हैं जैसे जे एंड के अलग अलग सब कुछ रहते हैं। अगला मैं आपको ओबीसी के लिए बताता हूँ, यहाँ पर आपको दिखा होगा टी थ्री एस के बाजू में। तो अगर ओबीसी से हो तो ओबीसी वालों को भी सेम जनरल वालों के लिए रहता है जैसा ही होता है और थोड़ा सा वेरी रहता है। तो आपको 1271 यानी कि 1271 रैंक होनी चाहिए और 99.07 परसेंटाइल, मतलब 99 अबव परसेंटाइल होगा तो ही आप आईसीटी Mumbai में केमिकल इंजीनियरिंग कर सकते हो। अगली आ जाती है एल ओपन, मतलब लेडीज़ ओपन। अगर आप लेडीज़ के गर्ल हो और ओपन कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको 1041 रैंक पे पिछले साल आ, ये मिली थी, क्या नाम है इसका, केमिकल इंजीनियरिंग आईसीटी Mumbai में, जो कि परसेंटाइल आपकी जाएगी 99.23 समथिंग। ओके, और अगर आप लेडीज़ ओबीसी से हो या फिर तो आपको 2004, देखो अगर आप जेंट्स ओबीसी से होते तो आपको 1270 रैंक पे मिलता, पर अगर आप लेडीज़ से हो तो देखो थोड़ा वेरी कर जाता है, ये कितना हो जाता है 2441, 98.24 परसेंटाइल समथिंग। और फिर इसी की तरह लेडीज़ एससी से या फिर लेडीज़ एसटी से हो तो लेडीज़ एससी से हो तो एट फोर टू वन और लेडीज़ एसटी से हो तो थर्टी टू थाउज़ेंड। तो एसटी वालों के लिए ज़्यादा वेरी रहता है मतलब बहुत कम रैंक पर भी उनको अच्छे अच्छे ब्रांच मिल जाते हैं, आप देख सकते हो। तो ठीक है, अगला आता है डाई स्टफ टेक्नोलॉजी, जो कि आप देख सकते हो। अगर आप जनरल ओपन से हो तो आपका कितना होना चाहिए? थ्री नाइन सेवन एट, यानी कि अगर आपको dye stuff technology ICT Mumbai से करनी है तो आपको लगभग लगभग 97 परसेंटाइल से ज़्यादा होगा तो आपको मिलेगा वहाँ पर। और लेडीज़ ओपन के लिए कितना हो जाएगा? Two thousand seven hundred and seventy seven. अभी मैं सबके लिए नहीं बोल रहा हूँ, पर आप यहाँ पर देख सकते हो अगर आपको देखना हो तो, जो कि आप एकदम ईजिली आप देख सकते हो, एससी जो भी आप जिससे भी बिलोंग करते हो, ठीक है, मैं आपको सब एक बार दिखाई दे रहा हूँ, ठीक है। और अगला आता है, अगर आप oil oleochemical and surfactant technology करना चाहते हो तो जनरल ओपन के लिए आता है टू फोर ज़ीरो टू रैंक या फिर 98 पॉइंट समथिंग परसेंटाइल, और लेडीज़ ओपन के लिए हो जाती है three hundred and three eight six. तो लेडीज़ के लिए जो है कि एक हज़ार रैंक आगे पीछे कर देते हैं, और उनका लेडीज़ ओपन के लिए three hundred and three three thousand three thousand three hundred eighty six rank और लगभग नाइन्टी सेवन परसेंटाइल के अबव परसेंटाइल होनी चाहिए। अगला आता है फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री एंड टेक्नोलॉजी, तो ओपन वालों के लिए आती है one four nought five rank, मतलब बहुत ज़्यादा है, ninety eight point ninety six percentile. और लेडीज़ ओपन के लिए तो बहुत ज़्यादा है, 400 रैंक और 99.70 परसेंटाइल, कुछ ज़्यादा ही लेडीज़ वालों के लिए कम है यहाँ पर। तो इसमें लेडीज़ की डिमांड ज़्यादा होगी, इसीलिए इसका रैंक जो है लेडीज़ के थोड़ा हाई गया है, समझे। और अगली आती है, अगर आप इंस्टीट्यूट ऑफ केमिकल टेक्नोलॉजी से fibre and textile processing technology करना चाहते हो तो जनरल ओपन के लिए हो जाता है six hundred and nine six thousand nine hundred and fifty for, और आपकी परसेंटाइल होनी चाहिए नाइन्टी फाइव के अबव। और लेडीज़ ओपन से हो तो आपकी रैंक होनी चाहिए four thousand four three hundred and thirty two और आपकी परसेंटाइल अबव नाइन्टी सिक्स होनी चाहिए। अगली आती है पॉलीमर इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी। तो पॉलीमर इंजीनियरिंग करना चाहते हो आप तो आप अगर जनरल ओपन से हो तो आपको रैंक होनी चाहिए fifteen hundred and eleven, above ninety eight percentile होने चाहिए। और अगर आप लेडीज़ ओपन से हो तो आपकी रैंक होनी चाहिए टू सिक्स सिक्स थ्री और आपकी परसेंटाइल अबव 98 होनी चाहिए। तो आप देख सकते हो कितना मतलब वेरी करता है ये। और अगर आप food engineering and technology F E N T करना चाहते हो, यानी कि फूड इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी करना चाहते हो, अगर आप जनरल ओपन से हो तो आप देख सकते हो आपकी लगभग लगभग 1500 टू 2000 के बीच में आपकी रैंक होनी चाहिए और 98 परसेंटाइल के ऊपर होना चाहिए। और अगर आप लेडीज़ ओपन हो तो 2070 पे पिछली बार बच्चों को मिला है और जो आपकी परसेंटाइल है वो 98 तक होनी चाहिए। अगला है सरफेस कोटिंग टेक्नोलॉजी, तो जनरल ओपन से हो तो आपको three hundred and seven one six आपकी ये होनी चाहिए जनरल ओपन में रैंक, और आपकी जो परसेंटाइल है वो लगभग लगभग ninety seven point three five होनी चाहिए, ठीक है। और अगर आप लेडीज़ ओपन से हो तो three hundred and three thousand thirty six होनी चाहिए और ninety seven point three nine आपकी रैंक होनी चाहिए, ओके।
अगली आ जाती है तो अभी जिसका सब वेट कर रहे थे कि आपको अगर वीजेटीआई Mumbai यानी कि वीर माता जीजाबाई टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट माटुंगा Mumbai से अगर करना है तो आपको क्या होना चाहिए। तो देखो जो आईसीटी Mumbai में है, जैसे ये सारे ब्रांच हो गए, सी एस मैकेनिकल नहीं है क्योंकि वो कॉलेज ज़्यादातर केमिकल टेक्नोलॉजी उसका नाम ही है, इसलिए वो केमिकल इंजीनियरिंग ये सभी वैसे ही ब्रांचेस भी उसमें हैं। और अगला आता है वीजेटीआई Mumbai, जिसमें आपको अगर सिविल इंजीनियरिंग करनी है तो आपको ये भी देखो, ये गवर्नमेंट एडेड ऑटोनॉमस है, इसका स्टेटस क्या है कि ये गवर्नमेंट एडेड ऑटोनॉमस कॉलेज है। तो अगर आप जनरल ओपन से अगर सिविल इंजीनियरिंग वीजेटीआई Mumbai से करना चाहते हो तो आपकी रैंक लगभग लगभग जनरल ओपन कैंडिडेट अगर आप हो तो आपकी 2511 आपकी रैंक होनी चाहिए और लगभग 98 के अबव आपका अगर परसेंटाइल आता है तो आपको मिल जाया था। अगली बार मिला था तो इस बार भी मिलने के चांसेस हैं। और अगर आप लेडीज़ ओपन में हो तो आपको 4034 रैंक होनी चाहिए और लगभग 97 के अबव परसेंटाइल होनी चाहिए। तो आप आ, बाकी बच्चों का भी आप देख सकते हो, अगर आप पीडब्ल्यूडी का देखना चाहते हो तो भी आप देख सकते हो। इसमें मैं सब आपको एक बार दिखा दे रहा हूँ। और अगर आप computer and science and engineering करना चाहते हो वीजेटीआई से तो आपको लगभग लगभग अगर आप जनरल ओपन से हो तो आपकी रैंक 88 होनी चाहिए, मतलब बिलो 100 रैंक। तो ये आईआईटी बॉम्बे है, बॉम्बे अगर जैसे आप देखो तो आईआईटी बॉम्बे में बिलो 100 पे सीएस मिलती है, तो ऐसा ही आपके लिए वीजेटीआई में अगर सीएससी करना है आपको तो 99.94 परसेंटाइल और 88 रैंक होनी चाहिए। और अगर आप लेडीज़ ओपन में हो तो 62 ये और घट गया, लेडीज़ वालों के लिए और घट गया और 99.96 चला गया। तो देख सकते हो कितना वेरी कर रहा है, ठीक है। तो कितना टफ है वीजेटीआई में सीएस। फिर अगर आपको आईटी करना है तो आईटी में थोड़ा सा ऊपर हो जाता है, जनरल ओपन के लिए हो जाता है 169 और 99 पॉइंट कितना है 87 परसेंटाइल। और अगर आप लेडीज़ ओपन हो तो आपके लिए 318 थोड़ा सा ऊपर जाता है और 99.76 परसेंटाइल। और ये देख सकते हो बाकी लोग का। तो अगला आता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। तो वीजेटीआई का इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ठीक है, जो कि जन अगर आप ओपन से हो, आपकी कैटेगरी ओपन है तो आपके लिए 133 रैंक होनी चाहिए, thirteen hundred and sorry one thousand three hundred and thirty three और आपकी परसेंटाइल 99.01 समथिंग होनी चाहिए, मतलब अबव 99। और अगर आप एल लेडीज़ ओपन से हो तो आपकी two hundred and two thousand two hundred and twenty three rank के आप आगे पीछे हो और 98 पॉइंट समथिंग परसेंटाइल आपकी अबव होनी चाहिए। ओके, और अगला आ जाता है E electronics and telecommunication engineering. तो आपकी अगर आप ओपन से हो कैटेगरी और आप तो आपको रहना चाहिए लगभग 500 रैंक होनी चाहिए और 98 के अबव परसेंटाइल, 99 के अबव 99.62, मतलब कितना ज़्यादा है electronic and communication technology engineering. और अगला आता है एल ओपन। अगर आप लेडीज़ ओपन से हो तो आपको 800, 918 रैंक होनी चाहिए और 99 पॉइंट अबव परसेंटाइल होने चाहिए, ठीक है। और बाकी का आप देख सकते हो इस पर।
ओबीसी से हो पीडब्ल्यूडी ओपन से हो टीएफडब्ल्यू से हो जो भी ईडब्ल्यूएस जो भी रैंक्स आप कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो ओके सबका पढ़ने जाएँगे तो सारे हो नहीं पाएँगे, इसलिए मैंने अगला आता है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग करना चाहते हो, आपकी अगर तो आपको रैंक चाहिए, अगर आप ओपन से हो तो 1554 1054 रैंक और या तो 99.22 परसेंटाइल के अबव ओके और अगर आप लेडीज़ ओपन से हो तो 1860 आपकी रैंक और 99 के अबव परसेंटाइल, वो भी 50 99.50 अबव के अबव परसेंटाइल आपको चाहिए। अगली आती है प्रोडक्शन इंजीनियरिंग। तो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग के लिए अगर आपको जनरल ओपन तो आप थोड़ा कम रैंक पे भी आपको मिल जाती है यहाँ पर। तो अगर समझो आपको कम रैंक चाहिए पर आपको वीजेटीआई में पढ़ना है तो आप ऐसे जो ब्रांचेस अगर आपको थोड़ा कम रैंक आई है फाइव थाउज़ेंड तक आई है तो आपको ऐसे ब्रांचेस मिल सकते हैं जो कि है जैसे प्रोडक्शन इंजीनियरिंग 4385 जाके यानी कि 96 पॉइंट समथिंग परसेंटाइल पे आपको ये ब्रांच मिल जाएगी। और अगर आप लेडीज़ ओपन से हो तो आपको 5604 रैंक मतलब 5000 के भी ऊपर रैंक पे 96 पॉइंट कुछ परसेंटाइल पे आपको ये कॉलेज मिल जाएगा। बाकी ब्रांच भी आप देख सकते हो। ओके, मैं बार बार बता रहा हूँ, आप देख सकते हो। अगला आता है मैकेनिकल इंजीनियरिंग। अगर आपको करना है वीजेटीआई से तो जनरल जी ओपन के लिए आपको है 1175 यानी कि अबव 99 परसेंटाइल। और अगर आप लेडीज़ ओपन से हो तो आपके लिए आ जाता है 2399 यानी कि 2400 रैंक और अबव 98 परसेंटाइल। और बाकी आप देख सकते हो। और अब लास्ट बट नॉट लीस्ट जो कॉलेज है वो है टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी। अगर आपकी रैंक थोड़ी और कम है पर फिर भी आपको वीजेटीआई में पढ़ना है, Mumbai के कॉलेज में आपको पढ़ना है तो आपको seven thousand two hundred and fifteen rank होगी और 94 परसेंटाइल के इधर आपको मार्क्स होंगे तो आप टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी कर सकते हो वीजेटीआई से। और अगर आप लेडीज़ ओपन से हो तो आपकी लगभग 9000 यानी eight thousand six hundred thirty nine rank, eight hundred five five hundred के भी ऊपर रैंक पे, मतलब आपको 93 परसेंटाइल पे भी टेक्सटाइल टेक्नोलॉजी अगर आप लेडीज़ ओपन में हो तो आपको मिल सकती है। तो ये थे कुछ आ, दो कॉलेज Mumbai की जो कि आपको सिर्फ M S T C T से मिलते हैं, जो कि मैंने आपको यहाँ पर दिखाए हैं अच्छे से। और अगर आपको कोई भी अलग कॉलेज का, जैसे कि आपकी मानो कि आपको ये कॉलेज का चाहिए तो आप मुझे कमेंट में लिख दो, मैं उस कॉलेज का भी लेके आऊँगा, ठीक है। और दो तीन कॉलेज का वैसे ही अगर आप समझो कि गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ अमरावती का लिखोगे तो मैं वैसे चार पांच कॉलेज का रिव्यू लेके आ जाऊँगा उनको एक पीडीएफ में लेके, ठीक है। तो अगर आपको जो भी कॉलेज का चाहिए होगा आप एक बार कमेंट में लिख देना, और आपको ये वीडियो कैसी पसंद कैसी लगी वो भी बताना। अगर पसंद आएगी तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलो इस वीडियो को एंड करते हैं। Thank you.